हेलो दोस्तों, SUBJECT Board में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं class 10th half yearly examination और Session है 24-25, ठीक है, और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। जो इस साल आपका ये जो Half Yearly Exam होने वाला है, इस रिगार्डिंग हम आपके लिए एक बेस्ट samplepaper लेकर आए हैं दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और दोस्तों जो इसमें क्वेश्चन है आपके डायरेक्टली पेपर में भी आ सकते हैं दोस्तों। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर जो मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ होने वाला है, और इस पेपर को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मालूम चल सके। तो दोस्तों मैं इस पेपर को सोल्व करूं इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको इसी तरह के सैंपल पेपर्स की अप टू डेट जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों अब हम इस पेपर को सोल्व करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ना इसमें वो लिख रखा है H C F of 84 and 108। तो ये आप सभी को आता होगा। देखो 84 के ऐसे फैक्टर कर लेना और 108 के ऐसे फैक्टर कर लेना, ठीक है, आपके आंसर आ जाएंगे। चल चल तो मैं कर देता हूँ, चलो पहले 4 से कर देता हूँ डायरेक्ट, 2 2 से करना आप तो स्टेप बाय स्टेप, और ये 1 2 2 2 या 4, ठीक है, और अरे रुको 4 2 ये 1 1 होगा, ठीक है, फिर 3 से जाएगा 7 टाइम और 7 से जाएगा 1, फिर ये कितना जाएगा, ये जाएगा आपका 4 से कर लो चाहे तो 4 से कर लो डायरेक्ट, आ, 4 2 जा 8 और 2 बचा 4 7 जा 28, फिर आप 3 से कर लो चाहे तो 9 से बोले 3 9 जा, फिर 3 से कर लो, 3 से गया, फिर 3 से गया। तो देखो इसके कॉमन फैक्टर क्या आ रहे हैं, इन दोनों में कॉमन फैक्टर क्या आ रहे हैं, एक तो 4 इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, 3 इसमें भी आ रहा है, 3 इसमें भी आ रहा है, बस यही कॉमन है। तो 4 3 जा कितना होगा 12, तो 12 इसका आंसर होगा दोस्तों। फिर नेक्स्ट है degree of quadratic polynomial is, quadratic है, क्वाड्रेटिक में 2 होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट चलते हैं, which of the following pair of linear equations has no solution, इसमें से कौन से में नो सॉल्यूशन होता है, ठीक है। तो नो सॉल्यूशन की कंडीशन क्या है दोस्तों, A one upon A two equals to B one upon B two is not equals to C one upon C two, ये वाली कंडीशन होती है। अब इसमें देख लो कौन सा कंडीशन फुलफिल कर रहा है आपका, ठीक है। तो इसमें देखो कौन सी कंडीशन फुलफिल कर रहा है दोस्तों आपकी, डी वाला ऑप्शन चेक करोगे तो हो जाएगा। देखो वन अपॉन थ्री, ठीक है, इसका ए वन, इसका ए वन, फिर इसका, अ, बी वन, इसका बी टू, तो ये होगा टू अपॉन सिक्स, और फिर इसका ये और ये थ्री अपॉन नाइन। तो देखो ये नॉट इक्वल होना ना, वन अपॉन थ्री इससे काट लो, ये वन अपॉन थ्री आ रहा है, और is not equal to three one जा थ्री थ्री जा नाइन, ये वन अपॉन थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, वन अपॉन थ्री, ये तीनों इक्वल हो गए। सुनो एक मिनट रुको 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 रुको, तो यहाँ पर आपको बताना which of the following pair of linear equations has no solution. इसमें तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होंगे, थ्री वन जा थ्री और थ्री थ्री जा नाइन, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स। नहीं ये वाला ऑप्शन तो नहीं होगा, अभी हमने सही है चेक कर लिया तो इसको, ठीक है। इसमें तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ पेयर्स होंगे, ठीक है, इनफाइनाइट नंबर। अब इसको सी को चेक करो तो ये थ्री अपॉन सिक्स और माइनस का वन अपॉन टू, तो ये तो यहीं पर ही नोट इक्वल हो गए, ए वन अब इधर ही इक्वल नोट इक्वल हो गए, तो इसमें तो है। तो बी वाला देखो वन अपॉन टू, ये आ जाएगा वन अपॉन टू और ये भी वन अपॉन टू, इसमें भी इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन है। पहला देखो ए वाला सही हो जाएगा, शायद देखो एक बार टू अपॉन फोर लिखा तो one upon two, three upon six लिखा one upon two, five upon ten लिखा तो ये भी वन अपॉन टू। तो यहाँ पर देखो सभी में आपके क्या हो रहा है, इनफाइनाइट, मतलब इसमें नो सॉल्यूशन तो मिल नहीं रहा, सभी में सॉल्यूशन मिल रहा है, ठीक है। तो ये आप है ना इसमें लिख लेना कि ओनली यहाँ पे हैज़ वन सॉल्यूशन लिख लेना, ठीक है। तो वन सॉल्यूशन के केस में हमारा ये वाला आ जाएगा, देखो ये दिख रहा है ना आपको वन अपॉन टू, ये वन अपॉन टू, ये वाला सी वाला, ठीक है, सी कर लेना। फिर इसका थ्री अपॉन सिक्स, ये तो वन अपॉन टू हुआ, ये माइनस वन अपॉन टू, ये माइनस से माइनस कट जाएगा भाई, ये भी वन अपॉन टू आ रहा है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा देखो ये इनकरेक्ट है, इसको कर लेना, सारे के सारे यहाँ पे मैनी सॉल्यूशन आ रहे हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर या तो है ना आपका, चलो मैं सही कर देता हूँ इसको, ठीक है। इसमें आप डी वाला लगा के मैं बताता हूँ क्या करना, डी वाला लगा के यहाँ पे क्या कर लो, माइनस कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस का वन अपॉन थ्री आ गया, नोट इक्वल हो गया और डी वाला हो जाएगा, जिसमें आपके आ, ये है ना, ये देखो नो सॉल्यूशन आ जाएगा फिर इसमें, समझ गए। फिर ये कंडीशन फुलफिल हो जाएगी ये वाली, ठीक है। बाकियों में तो सही हो रहा है, इनफाइनाइट हो रहा है उसमें तो, ठीक है। ये हो गया। अब देख लेते हैं फोर्थ वाला। तो फोर्थ क्वेश्चन है दोस्तों हमारी स्क्रीन पर, हम देख लेते हैं। तो देखो फोर्थ क्वेश्चन, देखो फोर्थ क्वेश्चन है the roots of quadratic equation ये दिस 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 आर, या तो इन वैल्यू को यहाँ पे पुट करो, अगर दोनों के साथ जीरो आ जाए तो वो उसके रूट्स है, या फिर एक काम करो आप एक्स स्क्वायर लिखो माइनस का सिक्स के ऐसे फैक्टर कर लो कि ऐड करने पर फाइव आए और इंटू करने पर सिक्स आए। तो मैंने क्या ले लिया यहाँ पे टू और थ्री ले लिया, देखो माइनस का टू एक्स लिख लिया, माइनस का थ्री एक्स ले लिया, प्लस का सिक्स लिख लिया। अब एक्स कॉमन ले लो, एक्स माइनस का टू, यहाँ से भी माइनस थ्री कॉमन ले लो, तो यहाँ पे क्या बचा एक्स माइनस टू। तो एक तो हो गया आपका थ्री यहाँ पर और एक हो गया आपका टू, तो टू कॉमा थ्री देख लो, ए ही इसका आंसर होगा, ठीक है, ए इसका आंसर होगा। फिर नेक्स्ट है आपके पास दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है the common difference of arithmetic progression. बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान, ये आप कमेंट में बताना क्या आंसर है इसका, ठीक है। In a right triangle if one angle is thirty degree the hypotenuse is twice the length of. देखो राइट ट्रायंगल है, ओके, अब ये right triangle one angle is thirty degree, इसको थर्टी मान लेते हैं, ठीक है। हाइपोटेनियस मतलब जैसे मैंने लिखा यहाँ पर, ये चलो हाइपोटेनियस लिख लेते हैं, इसको बेस लिख लेते हैं और इसको एल्टीट्यूड मतलब हाइट लिख लेते हैं। अब यहाँ पे हाइपोटेनियस है ना, हाइपोटेनियस लिखा, इज डबल, इज का मतलब बराबर और double the length of, twice the length of opposite side, adjacent side, base and perpendicular, ये आपका लिख रखा है। तो ये क्या होगी, अपोजिट साइड के होती है, किसके होती है, अपोजिट साइड के, opposite side. Hypotenuse is twice the length of ये वाली इस साइड के, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देना आप इनटू अपोजिट साइड, ठीक है, अपोजिट साइड। तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट, ये अपोजिट आ जाएगा आपका, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the distance between the point ये ए और बी। तो यहाँ पर देखो क्या करना है, इसको एक्स वन मान लेना, इसको वाई वन मान लेना, इसको एक्स टू मान लेना, इसको वाई टू मान लेना। अब एक्स टू माइनस, ये फॉर्मूला होता ही है आपके पास, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, तो यहाँ पे करेंगे सेवन माइनस थ्री कितना बचा फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, plus Y two minus one minus four मतलब माइनस थ्री माइनस थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, और सोलह और नौ पच्चीस होता है, पच्चीस का रूट कितना होता है पाँच। तो इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों ए, फाइव यूनिट, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारी स्क्रीन पर eighth, if the sine theta बराबर क्या दे रखा है आपको थ्री अपॉन फाइव। तो देखो साइन थीटा क्या होता है आपका परपेंडिकुलर और एच हाइपोटेन्यूज, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। अब यहाँ पे कोस थीटा क्या होता है आपका, कोस थीटा होता है दोस्तों आपका क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। सबसे पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं हम। तो ये हो गया आपका हाइपोटेन्यूज ये वाला, ठीक है, यानी कि ये तो दे रखा है आपको फाइव, ठीक है, ये वाला नीचे वाला। और परपेंडिकुलर किसको मानोगे, सबसे पहले थीटा मानो, तो ये मैंने अगर थीटा माना तो ये तो हो गया बेस और ये हो गया परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर कितना दे रखा थ्री, तो ये कितना आ जाएगा आपका बेस, हाइपोटेन्यूज से निकाल लेना फोर आएगा, ठीक है। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल्स टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, तो इनको करेंगे ना तो ये आपका फोर निकल कर आ जाएगा दोस्तों। तो आंसर क्या आएगा इसका, बेस कितना आ जाएगा फोर और हाइपोटेन्यूज तो सेम रहेगी फोर अपॉन फाइव, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारी स्क्रीन पर ninth, if two triangle are similar the ratio of their areas is equal to the square of the ratio of their. तो ये किसके बराबर होता है दोस्तों, ये आपको पता होगा, ये उसकी कोरस्पॉन्डिंग साइड के बराबर होता है, ठीक है, कोरस्पॉन्डिंग साइड सी आ जाएगा। फिर नेक्स्ट है the value of tan forty five, tan forty five की देखो आपको सभी को आती होगी, इसकी वैल्यू क्या होती है वन, ठीक है, तो बीस का करेक्ट आंसर आ गया। ओके, अब देख लेते हैं नेक्स्ट।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारी स्क्रीन पर short type answer question section B का फर्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आई होप आप सभी को आता होगा, root two is an irrational, ठीक है। और ये पेपर में भी कई बार आ, पेपर में तो हर साल ही आता है, सॉरी कई बार नहीं, पेपर में हर साल ही आता ही है, ठीक है, ये तो कर ही जाना आप। फिर next question find the zero of the quadratic polynomial, ये आप बताना कमेंट में कि क्या आंसर है, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। इसके फैक्टर बता देता हूँ थ्री, और इसके फैक्टर आप कर लेना, जैसे माइनस फोर है ना यहाँ पर, तो माइनस फोर के फैक्टर कर लेना थ्री और वन, थ्री वन जा तो थ्री हो जाएगा ये, ये वाला, और थ्री और वन कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, माइनस माइनस के ले लेना दोनों हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है solve the following pair of linear equation by substitution method. तो इसमें क्या करना होता है दोस्तों, सब्सटीट्यूशन मेथड से इसको सोल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो दे रखा है ना वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर दे रखा है टू, यहाँ पर देखो ये थोड़ा है ना ये इस तरह से, ठीक है, दो इक्वेशन है। तो एक तो दे रखी है टू एक्स प्लस का three y equals to nine, और एक दे रखी है एक्स माइनस का वाई इक्वल्स टू वन। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, एक्स इक्वल्स टू लिख दिया one plus y, minus y को वहाँ ले गए तो प्लस, अब ये वन प्लस वाई है ना एक्स की जगह यहाँ पुट कर दो। तो मैंने क्या करा टू, और ये सॉरी मैं कलर बदल देता हूँ इसका ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा टू, ठीक है, टू और एक्स की जगह क्या रखूँगा वन प्लस का वाई, ठीक है, और प्लस का three y equals to nine, okay. अब इसको अंदर इंटू कर दो, टू प्लस का टू वाई प्लस का three y equals to nine, तो ये कितना हो जाएगा फाइव वाई, और ये नाइन और ये टू वहाँ ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा सेवन, तो वाई की वैल्यू क्या हो गई सेवन अपॉन का ये फाइव। अब वाई की वैल्यू आ गई, यहाँ पे रख दो, x equals to one plus y होता है one plus seven upon five, तो ये हो गया एक्स बराबर एलसीएम ले लेना ट्वेल्व अपॉन फाइव आ जाएगा। तो इसका जो आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है दोस्तों आपका, देखो यहाँ पर सब्सटीट्यूशन हमने जब भी करा ना इसमें, तो ये x की वैल्यू तो क्या आ गई ट्वेल्व अपॉन का फाइव, ठीक है, और y की वैल्यू क्या आ गई सेवन अपॉन का फाइव, ठीक है। यहाँ पर टू एक्स प्लस का थ्री वाई इक्वल्स टू नाइन दे रखा है और x माइनस वाई बराबर वन दे रखा है। तो यहाँ से मैंने x बराबर वन प्लस वाई लिखा और यहाँ पर मैंने पुट कर दिया टू की जगह x की जगह, तो यहाँ पर मैंने वन प्लस वाई रखा और यहाँ पर थ्री वाई है और इक्वल्स टू ये नाइन है, तो मैंने अंदर इंटू करा टू वाई और प्लस थ्री वाई और ये नाइन। अब यहाँ पे टू वाई और थ्री वाई कितना हो गया आपका फाइव वाई, और टू को वहाँ ले गए तो नाइन में से टू माइनस करा तो सेवन, वाई की वैल्यू सेवन अपॉन फाइव। अब वाई की वैल्यू आ गई सेवन अपॉन फाइव, इधर रख देंगे वाई की जगह, वाई की वैल्यू आई नहीं है वहाँ रख देंगे, और एक्स की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व अपॉन फाइव, ओके। इस तरह से आप सब्सटीट्यूशन मेथड से दोस्तों ये कर सकते हो, ओके। अब देख लेते हैं नेक्स्ट वाला, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम, देखो दोस्तों हम नेक्स्ट वाला करते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखो ये वाला, अरे ये देखो, find the ratio of the quadratic equation using the quadratic formula. तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला होता है minus b plus minus root b square minus का फोर ए सी अपॉन का टू ए। ओके, अब यहाँ पर ए क्या है, ए है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी कि टू, बी क्या है यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट यानी कि माइनस थ्री, और सी क्या है यहाँ पर, सी है माइनस टू कॉन्स्टेंट टर्म। ठीक है, अब इसमें रूट्स निकालें, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो सारी की सारी, तो हम वैल्यू पुट कर देते दोस्तों। तो माइनस बी यानी कि माइनस पहले से है और माइनस थ्री, फिर plus minus root b square, b square minus three का स्क्वायर कितना होता है नाइन, माइनस का फोर, ए की वैल्यू है टू और सी की वैल्यू माइनस टू, तो माइनस टू ब्रैकेट में रख के करो, ठीक है, और two a, two into two, ठीक है, तो ये थ्री हो गया, minus minus plus plus minus, ये रूट में नाइन, अब ये फोर टू जो एट, एट टू जो सिक्सटीन, तो प्लस का सिक्सटीन हो जाएगा और अपॉन का फोर, तो यहाँ पर जाएगा थ्री प्लस माइनस रूट सोलह नौ पच्चीस अपॉन चार, अब यहाँ हो जाएगा three plus minus root root twenty five का क्या था फाइव अपॉन फोर, तो एक बार तो हो जाएगा प्लस का साइन ले लो, three plus five eight, eight upon four मतलब टू, और एक बार माइनस का साइन ले लो तो माइनस टू अपॉन फोर कितना था माइनस वन अपॉन टू। तो दोस्तों इस केस में एक तो एक्स की वैल्यू टू होगी और एक माइनस वन अपॉन टू होगी। ओके, ये हो गया हमारा दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारी स्क्रीन पर ये रहा, ए पी का है, find the sum of the first twenty term. First twenty term मतलब ट्वेंटी दे रखा है ये एन, ठीक है, ए दे रखा है आपको यहाँ पे सेवन और डी दे रखा है A two minus seven, ten minus seven मतलब थ्री, ठीक है। अब आपको फाइंड द ट्वेंटी टर्म का निकालना है, एस ट्वेंटी निकालना है। सबसे पहले एस एन का फॉर्मूला आपको पता ही होगा। एस एन क्या होता है आपके पास, देखो एस एन जो होता है ना दोस्तों आपके पास, वो होता है एन बाई टू और यहाँ पर आता है आपका two a plus n minus one into d, ये फॉर्मूला होता है। बस ये वाले फॉर्मूला आप लगा दो। तो यहाँ पे एन की जगह twenty upon two, two a seven two जो फोर्टीन प्लस का एन माइनस वन, तो एन माइनस वन मतलब नाइनटीन, और डी, डी कितना है यहाँ पर थ्री, ठीक है। अब इसकी वैल्यू पुट हो ली, ये तो कितना आएगा टेन आ जाएगा। अब यहाँ पे बचा फोर्टीन प्लस नाइनटीन थ्री जो फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब इनको ऐड कर लो, सात चार ग्यारह, एक हासिल लगी और दो और सेवन और ये तीन, तो आंसर क्या आ गया एस ट्वेंटी की वैल्यू सेवन वन जीरो, ये आंसर होगा। ओके, अब देख लेते हैं next, the distance between the point ये ये इसका मैं आंसर बता देता हूँ, आप करेक्शन करके देख लेना, मैंने ऊपर कराई दी है इस जैसा। तो इसका जो आंसर आएगा ना फोर रूट टू है, अब आप चेक कर लेना आपका सही आ रहा है क्या, यूनिट स्क्वायर और लिख देना। साइन तीस प्लस कोस साठ, साइन तीस की वैल्यू क्या होती है one upon two, cos sixty की वन अपॉन टू, तो ये टू एल से आ जाएगा टू, तो क्या आ जाएगा आंसर वन आ जाएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो सेक्शन बी दोस्तों हमारा ये हो चुका है, अब हम सेक्शन सी की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो सेक्शन सी में देखो ये क्वेश्चन है आपके, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन है, इनके आंसर मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, तो सेक्शन सी है। ठीक है, अब यहाँ पर S C F L C M ये दे रखा है, तो ये आपको पता ही है, आ, दोनों नंबर दे रखे हैं। देखो एच सी एफ दे रखा है, एल सी एम दे रखा है, उनका prime factor method verify that. ठीक है, तो यहाँ पर देखो इन दोनों को इंटू कर दो, इन दोनों को इंटू कर दो। ठीक है, आपको देखो फिफ्टी सिक्स दे रखा है, सेवेंटी टू दे रखा है, ठीक है, ये दे रखा है आपको, सॉरी यहाँ पर है ना, देखो यहाँ पे थोड़ा करेक्शन कर ही लो। ठीक है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर है ना, ये देखो जैसे आपको एच सी एफ है ना, यहाँ पर दे रखा है एट और एल सी एम आपको दे रखा है यहाँ पर फाइव जीरो फोर। ठीक है, और जो दोनों नंबर दे रखे ना ए और बी, ए तो ये है, बी ए है, बस थोड़ा सा करेक्शन कर लेना। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको वेरीफाई करना है, तो हम क्या करेंगे, ए इंटू बी बराबर क्या होता है एल सी एम, ये वाला ऐसे है, तो यहाँ पर इन दोनों को इंटू करो और फिफ्टी सिक्स और सेवेंटी टू को इंटू कर लो, आपका सेम नंबर आ जाएगा। ठीक है, सेम नंबर आ जाएगा। अब सुनो, ये एच सी एफ और एल सी एम कैसे निकालोगे वो मैं तुमको बता देता हूँ। देखो सबसे पहले देखो फिफ्टी सिक्स है, इसके फैक्टराइज करो, सेवेंटी टू है, इसके फैक्टराइज करो, तो यहाँ से एच सी एफ अभी अभी ऊपर बताया था और एल सी एम ये निकल जाएगा, वो कितना आएगा एट और फाइव जीरो फोर, और फिर दोनों को इंटू करना, वो इन दोनों के इंटू के बराबर आ जाएगा। ओके, अब देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, solve the following pair of linear equation using the elimination method. अब देखो एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, और ये थोड़ा गैप है, ठीक है, बीच में रुको जाओ यार, ये देखो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, एक तो थ्री एक्स, ठीक है, प्लस का कितना है फोर वाई, थोड़ा एक मिनट रुको, मैं थोड़ा ये पतला कर लेता हूँ साइज में, ज़्यादा ही मोटा हो गया। देखो थ्री एक्स प्लस का कितना है फोर वाई और साथ में कितना है टेन, ठीक है, फिर है आपका टू एक्स माइनस का वाई इक्वल्स टू वन, ठीक है। अब एलिमिनेशन मेथड से करना है दोस्तों, तो मैं क्या करूँगा, इसको तो टू से इंटू करो पूरी इक्वेशन को और इसको थ्री से इंटू करो, तो टू से इंटू करेंगे तो सिक्स एक्स प्लस का फोर टू जो एट वाई और ये हो जाएगा ट्वेंटी, और इसको इंटू करेंगे थ्री से तो थ्री टू जो एक्स माइनस का three y equals to three. अब इसको एलिमिनेशन कर लो, ये तो कट जाएगा, यहाँ पर देखो प्लस का साइन है तो ये माइनस का, या माइनस का साइन है तो यह प्लस का हो जाएगा, ठीक है, और ये प्लस का साइन है तो माइनस का हो जाएगा, इसमें तो ये तो कट गया, एट प्लस, अभी देखो ये वाला साइन नहीं देखेंगे, एट प्लस थ्री वाई कितना होता है इलेवन वाई, अच्छा ट्वेंटी में से थ्री गए तो कितने बचे सेवनटीन, तो यहाँ पर देखो वाई की जो वैल्यू होगी ना, एलिमिनेशन से कराया आपने, ठीक है, अब एलिमिनेशन से कराया तो यहाँ पे सेवनटीन अपॉन इलेवन आ गया, ठीक है, आप देख ही सकते हो। देखो यहाँ पर मैंने थ्री से इंटू करा ना, थ्री टू जो सिक्स, थ्री और यहाँ पे थ्री और यहाँ पे टू से थ्री टू जो सिक्स और यहाँ पे फोर टू जो एट, ठीक है, और यहाँ पर ट्वेंटी, तो सिक्स एक्स से तो सिक्स एक्स गया, एट प्लस थ्री कितना होता है एट और थ्री इलेवन हो गया, और यहाँ पे ट्वेंटी में से थ्री गए तो सेवनटीन, तो y की वैल्यू सेवनटीन अपॉन इलेवन और x की वैल्यू आप निकाल ही लेना, यहाँ पे पुट कर देना y की वैल्यू x की निकल जाएगी, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट दोस्तों हमारी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, अब देखो ये twenty one, twenty two, twenty three, twenty four मैं आपको सीधा आंसर दिखा दूंगा, वहाँ से मैच कर लेना, ठीक है। अब वीडियो की लेंथ काफ़ी लंबी हो रही है तो मेरे को ऐसे ही करना पड़ेगा, ठीक है, कोई चारा भी नहीं है ना। अब देख लो सेक्शन डी, सेक्शन डी के क्वेश्चन आप देख सकते हो दोस्तों, मैं अभी आपको आंसर दिखा दूंगा इसके, वहाँ से आप मैच कर लेना, ठीक है। और जो भी क्वेश्चन अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट कर देना, उसका मैं आंसर अलग से बना दूंगा उसको वीडियो, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, ठीक है, ये हमारा सेक्शन डी हो गया, ठीक है। अब देख लेते हैं इसके आंसर। देखो सेक्शन बी था ना आपका, वो तो आप मैच कर ही लेना। देखो तो अब यहाँ से सेक्शन सी है, सेक्शन सी के आप आंसर मैच कर सकते हो दोस्तों यहाँ से, ठीक है। आप देख लेना आपके क्या क्या, बस आंसर आंसर बता रखे, ठीक है। सेक्शन डी के आंसर यहाँ बता रहे कि केस स्टडी वन और केस स्टडी टू के, यहाँ से आप मैच कर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों हमारा samplepaper यहीं फिनिश होता है। उम्मीद करता हूँ कि इस samplepaper ने आपके एग्जाम प्रिपरेशन को काफ़ी बूस्ट किया होगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव सैंपल पेपर्स की अप टू डेट जानकारी पाने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों हम फिर से मिलेंगे, बाय बाय।